दोस्तों, आज की वीडियो में डिस्कस करूँगी bio R three zero three को फसलों में कौन सी स्टेज पे यूज करना चाहिए जिससे कि इसके एक नहीं बल्कि तीन तीन बेनिफिट हमारी फसलों में मिले। फ्लावर्स ज़्यादा आए, इंसेक्ट को भी कंट्रोल करें, फर्टिलाइजर का भी काम करे, टॉनिक का भी काम करे, यानी एक के बदले हमें तीन बेनिफिट एक साथ मिलेंगे। तो कौन सी स्टेज में यूज करना चाहिए, परफेक्ट इसकी डोज क्या होनी चाहिए, कौन कौन सी फसलों में हमें यूज कर सकते हैं, डिटेल से इसी वीडियो में डिस्कस करूंगी bio R three zero three जो कि daman कंपनी का आता है। तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं anita singh, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Indian organic journey. दोस्तों वीडियो शुरू होने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि मेरे सारे लेटेस्ट अपडेट आप तक फटाफट पहुंचते रहे।
तो bio R three zero three Laminaria प्रजाति के समुद्री शैवाल से निर्मित हंड्रेड परसेंट organic प्रोडक्ट है, जो कि एक साथ ही तीन तरीके से काम करता है। ये एक बेस्ट फर्टिलाइज़र का भी काम करता है, टॉनिक का भी काम करता है और साथ ही insecticide का भी काम करता है। अब ये कैसे वर्क करता है, अगर इसके कंपोजिशन देखें कि ये कैसे कैसे बना हुआ है तो आपको क्लियर समझ में आएगा। इसमें नाइट्रोजन होता है दो परसेंट, फास्फोरस होता है एक परसेंट, पोटेशियम होता है तीन परसेंट और प्लांट फैट होता है अठारह परसेंट और वाटर मिनरल्स होता है इसमें फिफ्टी टू परसेंट। तो इस तरीके से ये एक फर्टिलाइजर, टॉनिक और insecticide का काम करता है। लिक्विड फॉर्म में यह आता है। इसके अगर बेनिफिट की बात करें, क्या-क्या इसके बेनिफिट हैं, तो सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को बढ़ाता है, जिससे कि हमारी फसल अच्छे से भोजन बना पाती है और हरी भरी रहती हैं। सेकंड है कि इसके स्प्रे के बाद में फल फूल ज़्यादा आएंगे, फ्लावर्स बहुत ज़्यादा आएंगे अगर फ्लोरिंग स्टेज से आप पहले यूज करते हैं तो। थर्ड इसका सबसे इम्पोर्टेंट होता है कि जो नेचुरल विपरीत परिस्थितियाँ होती हैं, जैसे अभी आप सब्जी वर्गीय फसलें कर रही हैं या खरबूजा तरबूज वगैरह कर रहे हैं, तो धीरे-धीरे अब टेम्परेचर चेंज होगा, बढ़ेगा, सर्दियों से गर्मी आएंगी तो टेम्परेचर जैसे चेंज होगा तो, तो फसलों को विपरीत परिस्थितियों में प्रोटेक्ट करता है। ये इसका बहुत ही अच्छा बेनिफिट है। अगर फसलों की बात करें कि इसको कौन-कौन सी फसलों में यूज कर सकते हैं, तो दोस्तों हमारे सब्जी वर्गीय जितनी भी फसलें हैं, जैसे कि पत्ता गोभी है, फूल गोभी है, ब्रोकली है, मिर्च, शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, लहसुन, बैंगन, तरबूज, खरबूजा, साथ ही हमारी रबी खरीफ की फसलें जैसे कपास, तुअर, चना, सरसों, जीरा, गन्ना, चाय, कॉफ़ी और लगभग सभी हमारी बागवानी के प्लांट जैसे कि अनार, अंगूर वगैरह, इन सब में इसको यूज कर सकते हैं। यानी ये हंड्रेड परसेंट organic है तो इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, तो हमारी लगभग सभी फसलों में इसको इजीली यूज कर सकते हैं।
अगर इंसेक्ट की बात करें कि यह कौन-कौन से इंसेक्ट को कंट्रोल करता है, तो सबसे ज़्यादा जो कंट्रोल करता है जिसमें बहुत ही अच्छा रिजल्ट है वो है लीफ माइनर को बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है। उसके साथ ही थ्रिप्स है, माइट्स है, इनको भी अच्छे से कंट्रोल करता है। दोस्तों इसको यूज करने का सबसे परफेक्ट जो तरीका है, कौन सी स्टेज में यूज करना चाहिए, तो जैसा मैंने आपको बताया कि फ्लावर्स ज़्यादा आएंगे, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को बढ़ाता है। तो यानी कि फ्लोरिंग स्टेज से जस्ट पहले जब भी हमारे फसल में, जैसा आप वीडियो में देख पा रहे होंगे कि प्लांट्स जब हमारे साइज़ थोड़ी सी बड़े हो जाएं और उस टाइम लीफ माइनर का अटैक बहुत ज़्यादा आता है, चाहे तरबूज खरबूजे में तो बहुत ज़्यादा आता है, सब्जी वर्गीय फसलों में भी आता है। तो उस टाइम यूज कर लें फ्लोरिंग स्टेज से पहले, तो हमारी फ्लोरिंग स्टेज बिल्कुल सेफ निकलेगी, फ्लावर्स ज़्यादा आएंगे। प्राइस की इसकी बात करूँ तो 250 एम एल की ये बोतल मेरे पास है जिस पे एम आर पी है नौ सौ पचास रुपये और मार्केट में ये लगभग साढ़े आठ सौ से नौ सौ रुपये के समथिंग मार्केट में अवेलेबल होता है। प्राइस थोड़ी अप डाउन हो सकती है। इसकी परफेक्ट डोज की बात करें तो इसकी परफेक्ट डोज है दोस्तों एक एम एल से डेढ़ एम एल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके स्प्रे करना है। यानी आपके प्लांट्स में किसी भी टाइप के इंसेक्ट का प्रकोप है, लीफ माइनर वगैरह का ज़्यादा है, तो डेढ़ एम एल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करना है। और अगर आप प्रिवेंटिव पहले से ही कर रहे हैं, कोई किसी भी टाइप की प्रॉब्लम नहीं है आपके फसल में, तो फिर आपको एक एम एल पर लीटर के हिसाब से घोल तैयार करके स्प्रे करना है। एक एकड़ में 200 से 250 एम एल आप इसका यूज कर सकते हैं। कॉम्बिनेशन की बात करें तो दोस्तों इसके साथ में वैसे तो ये 100% organic है तो आप इसके साथ में फंगिसाइड वगैरह यूज कर सकते हैं, लेकिन हम रिकमेंड नहीं करेंगे क्योंकि हमने इसका रिजल्ट देखा है कि इसके साथ में सिर्फ आप सिलिकॉन चिप को यूज कर सकते हैं। थोड़ा सा कॉस्टली प्रोडक्ट है इसलिए कम डोज में ही आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। तो सिर्फ इसके साथ में सिलिकॉन चिप को यूज करें और कुछ भी यूज नहीं करना, सिर्फ इसी का स्प्रे करना है। ड्यूरेशन की बात करें तो इसका ड्यूरेशन 15 से 20 दिन तक आपकी फसलों में असर देखने को मिलेगा। इसीलिए दोस्तों आपको मैं इस प्रोडक्ट को स्पेशली रिकमेंड कर रही हूँ कि आपको फ्लोरिंग स्टेज से पहले यूज करना है ताकि फ्लावर्स ज़्यादा आएंगे, इंसेक्ट वगैरह से हमारी फसल बचेगी और साथ ही जो भी प्रतिकूल परिस्थितियाँ उनसे भी हमारी फसल प्रोटेक्ट रहेगी।
दोस्तों अगर हमारी जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भी किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।